बताओ जी जो विपक्ष के नेता और भारते जनता पार्टी जी के पुरव सरकार के पुरव मुख्या मंत्री जी ने जो बात कही है सदन में वो बात सही नहीं है और जो योजनाे होती है जो पिछली योजनाे होती है वो CONTINUITY PORCESS में होती है जो कुछ चेंज की जाती है उसके नाम के आगे लिखा होता है हमने हिमकेर को अभी बदलानी है हिमकेर योजना को अभी चली है उसमें और सुधार की जूरते उसको और सुधार भी कर रहे हैं और सहरा योजना दोनों योजना को हमने जारी रखा है जो समाज के हित में और हमाचर के लोगों के हित में जो हैं वो जानते हैं उनके पास कहने को कुछ नहीं था क्योंकि बज़ट ने उनका मुह बंद कर दिया था जो बज़ट स्पीच होती है उसमें बज़ट स्कीम बाइस प्रस्तावित क्या होता है अब जैसे हमने कहा कि कांगडा एरपूर्ड में 2000 क्रोड प्या खर्च होना प्रस्तावित है और वो कह रहे थे कि उसमें 300 कुछ क्रोड रखा है जब वो खर्च होगा तो उसके बाद और आता है हर क्वाटरली पैसा आता है तो वो सब चीज़े जानते हैं पर लेकिन उनके पास कहने को इस बज़ट में आग्ऊमेंट होता है उसमें जो सरकार द्वारा कहा जाता है ओर टत्थ्या होती है तरक होते है लेकिन जब विवक्ष में आ जाते हैं तो आखड़े बताते कि इसमें इतना क्रोड रखा था इसमें इतना क्रोड है परस्तावित व्याय का मतलब है कि अगर हमने कांगड़ा एरपोर्ट का expansion करना है तो उसके लिए 2000 क्रोड रुपया परस्तावित व्याय है यानि एक साल के अंदर 2000 क्रोड पर हमको करना है बजट में हमने उसका प्रभधान किया यह बात बात पर्चेट एक सोबरन स्टेट होती है और जो सेंटर से टेक्स जीस्टी के रूम में कुलेट किया जाता है जीस्टी कुलेक्शन होती उसमें ही एठाराजार क्रोड हमारा भी 9 परसेंट इससा उसका एक पर यह बात है कि 75 जार के क्रोड रुपे के करजे में वह सेंटर से डवल इंजन की सरकार एक भी पैसा नहीं दला सकी हमने आज उनको गिना दिया वो इल्टा गिन रहे थे कि क्या क्या बात क्या वता नहीं कहां कहां का करज बोल रहे थे सिक्स्थ पे कमिशन लागू हुआ पैंशनर्स को अभी तक के एरियन नहीं मिला यह जो सरकारी करमचारी की जो पैंशन वाले होंगे न उनको कोई नहीं मिला और जो सरकार कि पैसा होती है यह जैसे जैसे सीम से खर्च होता जाता है उसमें और पैसा आजाता ये योजनागत तरीके से पैसा उसमें आता है जब बजट प्रस्तूत किया जाता है तो इतना पैसा हमने खर्च करना है ये तो पैसा भी खर्च नहीं कर सके कई जगा तो उन्हें थोड़ा सा कहने को कुछ नी था अब उन्होंने ब्रोध तो कर दिया इदर उदर की बात करके उन्होंने अपना एक घंटे का भाशन कर दिया कि ये खर्चा गया ये खर्चा गया ये नहीं है वो भी जानते हो मुख्यमंतरी रहे हैं कि इस बार बजट बहुत अच्छा है और बजट में सभी वर्गों को ख्याल रखा गया है युवाओं को खासकर ख्याल रखा गया है युवाओं को सौरोजार गयार की तरफ ले जाने की तरफ ख्याल रखा गया है जो हमने चालीस परसेंट सोलर प्रोजेक्ट लगाने की युजना लाई है वो गौओं के युवाओं के लिए आई लाई है उसका अक्सलिम मक्सद है कि गौओं के हमारे युवा जो है वो घर बैठ कर पैसा कमाए तो ये योजना भी थोड़ा सा बिस्तरी तो और आएगी तो आप लोग भी पाएंगे कि हम सब लोग भी इस योजना के अंतरगत लाव उठाए इस साल हमने एक हजार मेगा वाट की प्योजना इस साल एक हजार मेगा वाट की योजना हम हमाचल परदेश के युवाओं को देना चाते हैं सो किलो वाट से लेकर एक मेगा वाट तक हम 40% सबसिटी देगे किस तरह से प्रदेश सरकार नज़र रख रही है आज युके में भी लंदन में जो हाई कमिशन है वहाँ भाठीय जंडे को उतारने का प्रयास किया गया हाला कि इसको इसकी रख दिने बात में किया हुआ देखे हमाचल शांती प्रिया प्रदेश है हमाचल में कानून विबस्ता अच्छी है लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हमाचल में ऐसे घड़ना ही नहीं हो सकती है हमने सक्ती करने का नरदेश दिया है हाई इलर्ट पर हमने हमाचल को रखा है और दूसरी बात जो आप कहा रहे कि हिंदुस्तान में के नागरिक जहां भी रहते हैं जिनके दिलों में जंडा रहता हो वो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है कि उसको निकाल कर हमारे दिल और दमाग से भारतिय जंडा जिसका हम सब लोग सम्मान करते हैं हो हमेशा हमारे दिल में हैं हमारे दिमाग में भी है हम सब उसकी इज़त कर सकते हैं ठीक है रान तो अभी तक कोई ऐसी बसिस का मेरे पास अभी सुचना नहीं कि हमने कोई बंद किया थेक हो लगर आपने को बक्तब दिया है सब कितना राजस हो जो है यह देखो मुझे तो इस बात की खुशी है कि जो हमने विवस्ता परिवतन का दौर लगा उसके तहत शिराव के जो ठेक थे उसमें चालीस प्रतिशत के जो मैंने स्टेटमेंट दी है इस हाउस में बिद्धी हुई है पांसो बीस क्रोड रुपया हमारे एक साल में एक्स्टा आया है और जो हमने दूद का सैस लगाया है उससे सो क्रोड रुपया और आने की समावना है यानि कि रात वाले साथि पे दे रहे है आप हम तो इस दुदिकों से उसमें भी हमारे बार सो क्रोड रुपया आएगा पानसो बीस क्रोड किसे भले में लगेगा, यूऑ के भले में लगेगा, टक्सी के इलेक्टिकल भीकल सक कि करनी के लगेगा, तो यह योजना हम जो लाए है, वो ठीक है, इस بा जब परिवर्तन आ रहा होगा परिवर्तन आ चुका है विवस्ता बदल रही है बहुत बहुत धन्यवाद अगर ऐसा है तो क्या करवाद ने ने ये तो पिछे से बाउंडरी इशू है काफी पहले से चल रहा है उसको इस इशू को मिल भाट के सॉल्ब कर रहे है ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है धन्यवाद